हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Gulshan Kumar और हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही बेस्ट वीडियो लेकर आया हूं, तो इस वीडियो को आप लोग फर्स्ट से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। तो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है diet के ऊपर कि अगर आप लोग स्टंट करते हो तो आपको क्या diet लेनी चाहिए और डेली क्या आपको खाना चाहिए, मैं पूरी डिटेल्स में बताऊंगा इस वीडियो में, तो स्किप बिल्कुल ही मत करना, मेरी बातों को पूरी ध्यान से आप लोग सुनना। तो दोस्तों सबसे पहले आप जब सुबह उठते हो तो सबसे पहले आपको एक गिलास गर्म पानी या ठंडा पानी पीना है, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आपको चाहिए प्रोटीन के लिए, प्रोटीन के लिए आप ले सकते हो चना। आप जब रात में सोते हो उस टाइम चना और मूंगफली, जो कच्चा मूंगफली होता है वो पानी में डाल दो और सुबह उठो उसको किशमिश के साथ में आपको लेना है सुबह। और उसके बाद में आप लोग ब्रेकफास्ट करो नौ दस बजे, जितना बजे आपको ब्रेकफास्ट करना है, मतलब नौ दस बजे कर लो। और उसके बाद में आपको सेम खाना है वही चावल दाल जो भी आपके घर में बनता है वो खाओ। और उसके बाद में आपको आ, बाहर का खाना बिल्कुल भी नहीं खाना है। आप वन वीक में एक बार खा सकते हो लेकिन हमेशा नहीं खाना है, इससे आपकी एनर्जी लेवल होती है वो वीक हो जाती है और आपका स्टेमिना भी उतना नहीं हो पाता है जितना स्टंट के लिए चाहिए, तो इससे आपको दिक्कत हो सकती है स्टंट करने में। तो मैं जो जो आपको बता रहा हूँ खाने के लिए, सबसे पहले सुबह उठना है, एक गिलास गर्म पानी पीना है या फिर ठंडा पानी। उसके बाद में आठ नौ बजे के बीच में आपको चना और मूंगफली के दाने, जो कच्चे मूंगफली होते हैं वो रात को पानी में डाल के उसको फूलने के लिए डाल देना है और सुबह उसको किशमिश के साथ में खाना है। उसके बाद में आपको ब्रेकफास्ट करना है नौ नौ से दस बजे के बीच में, जब आपको भूख लगती है तो आप लोग कर लो। फिर उसके बाद में आपको दोपहर में चावल दाल ये सब जो घर में आपका आपके घर में जो बनता है वो खाना है। और उसके बाद में आप शाम को ड्राई फ्रूट्स खा सकते हो चार बजे के बीच में, चार साढ़े चार पाँच बजे तक आप ड्राई फ्रूट्स खा सकते हो। उसके बाद में रात को वही आप जो घर का खाना होता है वो खाओ। एकदम मतलब बिल्कुल सस्ता diet आप सभी लोगों को मैं बता रहा हूँ, क्योंकि ऐसे diet तो बहुत सारे सप्लीमेंट्स वगैरह आते हैं लेकिन बहुत सारे लोग इसे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, इसलिए मैं आपको एकदम साधारण diet बता रहा हूँ। तो दोस्तों मैं आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ कि आपको अपने diet में ग्रीन वेजिटेबल्स यानी कि हरी सब्जियाँ और सलाद वगैरह लेना है, इससे आपका स्टेमिना इंक्रीज होगा और स्टंट करने के लिए स्टेमिना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और फिर आपको सुबह से लेकर रात तक कम से कम तीन से चार लीटर तक पानी पीना है। पानी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बॉडी के लिए। तो यही था मेरा आज का वीडियो। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करो और अपने फ्रेंड्स लोग के पास में शेयर करो, और आप लोग मुझे सोशल नेटवर्क पे भी फॉलो करो, इनके लिंक आपको हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और आप लोग मुझसे बात करना चाहते हो, चैट करना चाहते हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करने के लिए टाइप करो K U M A R G U L S H A N seven four five, ये टाइप कर लो और वहाँ आप मुझे फॉलो करो, मैसेज करो। आपके मैसेज का मैं बहुत ही जल्द रिप्लाई दूंगा और अक्सर वहाँ पर मैं लाइव भी आता रहता हूँ, तो आप मुझसे लाइव भी बात कर सकते हो। और दोस्तों अगर आप सभी लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर देना, क्योंकि मैं अपने चैनल पे ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों यही था मेरा आज का वीडियो, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, bye bye.